अगर आप बैंक निफ्टी के 21 तारीख अगस्त महीने का चार्ट देखेंगे तो यहाँ पर मार्केट बंद होने से पहले मार्केट में लगभग साढ़े तीन सौ पॉइंट का मार्केट ऊपर की तरफ एक मूव आया। आपको पता है ये मूव इतना शार्प और इतना स्ट्रांग था कि यहाँ पे अगर आप एक रुपए का प्रीमियम भी लिए होते वो ऑलमोस्ट आपको कम से कम सत्तर रुपए से लेके एक सौ रुपए तक वो चला जाता। क्यों ऐसा होता है? इसी को कहते हैं हम हीरो टू जीरो ट्रेड। ये जो इस प्रकार के ट्रेड अगर आपको चाहिए, अगर आप अपने जीवन में इससे पैसे कमाना चाहते हैं, वीडियो को पूरा देखिएगा, मैं पूरे डिटेल में बात करूंगा, कब लेना है, किस वक्त लेना है, कौन से दिन लेना है, पूरा सेटअप क्या होगा, किस तरीके से आपको एग्जीक्यूट करने का सारा चीज। आपने सुना होगा लॉटरी के बारे में कि लॉटरी हर रोज तो नहीं लगता है, लेकिन जिस दिन लगता है उस दिन आपकी पूरी किस्मत बदल बदल जाती है। तो ये भी हीरो टू जीरो जो ट्रेड होते हैं या जीरो टू हीरो कह लीजिए उसको, वो भी उसी प्रकार के होते हैं, लेकिन इसमें कुछ नियम होते हैं। उन नियमों के बारे में बिना जाने अगर आप जीरो से हीरो ट्रेड करने जाएंगे तो ये बात तो तय है कि आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो वो कौन-कौन सी बातें हैं जिस बातों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा, आइए सीधे उन बातों पे चलते हैं और मैं आपको पूरे डिटेल में बताऊंगा कि जीरो से हीरो कैसे बना जाए और ऐसे बड़े-बड़े मूव्स एक्सपायरी के दिन कैसे लिए जाते हैं। आइए चलते हैं। जीरो से हीरो ट्रेड जिस दिन होता है आप देखेंगे एक रुपए का प्रीमियम भी आपको सौ रुपए तक जाते हुए दिख सकता है। उसके पीछे बहुत सारे टेक्निकल रीजंस होते हैं, एक उसमें से होता है गामा ब्लास्ट। खैर आज हम गामा ब्लास्ट के बारे में बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ बात करेंगे कि आप अगर उस दिन जो मैंने आपको चार्ट दिखाया एक हजार रुपए भी आप, आपने अगर लगाया होता तो वो बेशक एक लाख तक पहुंच सकता था। इतना ज्यादा तेजी होती है उस समय। देखिए ऐसे जो मूव्स होते हैं उसको कैसे पकड़ा जाए, तो इसके लिए मैंने पूरा एक पैटर्न बनाया हुआ है। ऐसे बड़े-बड़े मूव्स एक्सपायरी के दिन कैसे पकड़ा जाए उसको आप ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले एक मैं चेतावनी यहाँ पे जरूर देना चाहूंगा, कुछ बातों का जो ध्यान में रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। सबसे पहली चेतावनी, this strategy has very low win rate. मतलब ऐसे जो स्ट्रेटजी होते हैं, जो ऐसे जो जीरो से हीरो वाले जो ट्रेड होते हैं, इनका जो आशंका है या इनका जो विन रेट है वो बहुत कम होता है। लेकिन उसके बावजूद भी मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप कौन सा सेटअप बनने के बाद ही आप ट्रेड लेंगे, आप रोज रोज ट्रेड नहीं लेंगे। खास टाइप का सेटअप होगा, उसके बारे में मैं थोड़ी देर में आपसे मैं रिवील करूंगा। दूसरा है, Most of the time this strategy may not work, मतलब ज्यादातर ये जो स्ट्रेटेजी है काम नहीं कर सकता है, लेकिन काम कर भी सकता है। पूरा देखेंगे तो समझ में आएगा। But when it works it creates magic. कई बार होता है आपने अपने भूतकाल में बहुत ज्यादा लॉस कर रखा होगा, ऐसे जिस दिन आपको सेटअप मिल जाता है आपके पिछले जन्मों का भी आपका पैसा निकल आता है। इसलिए होता है क्योंकि इसमें जो पैसे हम लगाते हैं वो बहुत कम होता है, वो इतना कम लगाते हैं अगर वो ख़त्म भी हो जाता है तो हमें उसकी चिंता नहीं होती है। इसी को ही कहते हैं ज़ीरो टू या ज़ीरो से हीरो ट्रेड, क्योंकि इसमें जो पैसा लगता है बहुत कम लगता है। जिस दिन आपका पैसा सही जगह पे लग जाएगा आपका उस दिन लॉटरी भी लगेगा। अगला है premium turn into ten x to hundred x. यहाँ पे प्रीमियम जो है वो 10 गुना से लेके 100 गुना तक बढ़ सकते हैं। आगे यहां से बहुत ध्यान से देखिए, कुछ क्राइटेरिया है, कुछ नियमावली है जिससे ही आपको ऐसे ट्रेड मिलेंगे, तो उसके बारे में ये कुछ नियम आप समझ लीजिए। सबसे पहला कि ऐसे ट्रेड सिर्फ और सिर्फ आपको एक्सपायरी के दिन ही मिलेंगे। अब एक्सपायरी का सबसे बड़ा फायदा आज के दौर में अगर मैं बात करूं तो वो ये है कि पांचों के पांचों दिन एक्सपायरी है। ये सिर्फ बैंक निफ्टी या निफ्टी के एक्सपायरी के बारे में बिल्कुल बातें नहीं हो रही है, आप किसी भी एक्सपायरी में काम कर सकते हैं। अच्छी बात तो यह है सोमवार को तो दो दो एक्सपायरी होता है, आपको मिड कैप का भी मिलता है, बैंक एक्स का भी मिलता है। तो एक ही दिन में अगर किसी ना किसी का अगर सेटअप आपको मिल जाएगा तो बिल्कुल आपके वारे न्यारे हो जाएंगे, आप साल भर का भी आपका प्रॉफिट उस दिन निकल सकता है। ऐसे ट्रेड्स की अगर मैं बात करूं, कम से कम महीने में, मैं दोबारा रिपीट करता हूं, महीने में एक ट्रेड तो ऐसा आता ही है, आता ही है। और वो एक दिन का जो आपका प्रॉफिट होगा ना, महीने भर अगर आप ट्रेड भी कर रहे हैं तो उसका सारा नुकसान निकाल देगा। अगला है only properly works in late afternoon. यहाँ पे लेट आफ्टरनून आपको समझना पड़ेगा। दिन की शुरुआत सवा नौ बजे से हो जाती है मार्केट में। हमें ये ट्रेड सवा नौ बजे नहीं लेना है, हमें ये ट्रेड बारह बजे भी नहीं लेना है, हमें ये ट्रेड एक डेढ़ बजे भी नहीं लेना है। तो कब लेना है ये ट्रेड? सीधी सीधी बात है, हमें दो बजे के बाद ही लेना है। आफ्टर टू पी एम, दो बजे के बाद ही हम इस ट्रेड को लेंगे। इससे पहले अगर ये सेटअप आ जाता है हम उसको नहीं लेंगे, ठीक है। सीधी सीधी बात है, नियम आपको फॉलो करने होंगे। हमारा अगला नियम है Only best works in ATM and OTM options. ये इन द मनी के बारे में बात हो ही नहीं रही है। देखिए, बहुत सारे लोग कहते हैं कि एक्सपायरी के दिन आपको इन द मनी में काम करना चाहिए, लेकिन याद रखिएगा कि इन द मनी का एक्सपायरी के दिन इंट्रिंसिक वैल्यू अलग होता है और एटीएम ओटीएम का अलग होता है। खासकर अगर आप थोड़ा जानकार व्यक्ति होंगे तो आप पाएंगे कि लेट आफ्टरनून में इसका जो इंट्रिंसिक वैल्यू होता है एटीएम का और ओटीएम का, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, मतलब उसमें स्पाइक बहुत जल्दी आता है। अगर आप बैंक निफ्टी की बात करते तो मार्केट अगर 50 पॉइंट भी ऊपर जाता है तो आप पाएंगे कि आपका जो प्रीमियम हो वो एकदम से कई कबार होता है कि 50 पॉइंट में 30 रुपए तक बढ़ जाता है, इतना ज़्यादा उसका इंट्रिंसिक वैल्यू बढ़ जाता है। इसलिए इसमें अगर काम करना है तो सिर्फ एटीएम में काम करेंगे अथवा हम इसको ओटीएम में ही करेंगे। अगला है only applicable when option trading in single digit. Single digit का अर्थ यहाँ पे है हम ना बारह रुपए के प्रीमियम पे काम करेंगे ना बीस रुपए के, हम काम करेंगे या तो मार्केट आठ रुपए का होगा, नौ रुपए का होगा, या एक रुपए का होगा, या दो रुपए का होगा। सबसे अच्छा काम इन सब जो ऑप्शंस में होते हैं, और आप पाएंगे कि आप जैसे जैसे मार्केट दो बजे के बाद, सवा दो, ढाई बजे के बाद प्रीमियम बहुत घट जाते हैं, और ऐसे समय पे आप अगर प्रीमियम्स को चेक करेंगे आप पाएंगे कि उसमें इतना तेजी से बदलाव होता है। मार्केट अगर थोड़ा सा भी नीचे आता है तो वो बहुत जल्दी से नीचे चला जाता है, मार्केट अगर थोड़ा सा ऊपर जाता है वो पल भर में सात रुपये का पलक झपकते वो बीस रुपये बन जाता है। अगर मार्केट में मोमेंटम बना रहा तो बीस रुपए का पचास रुपए कुछ सेकंड्स में बन जाता है। आप पाएंगे कि तो सात गुना का फर्क आ गया है। तो मेरा कहने का मतलब है कि ये जब सिंगल डिजिट रहेगा, मतलब दो डिजिट, एक शून्य भी नहीं चलेगा। दस रुपए का भी प्रीमियम मत लीजिएगा, अगर लेना है तो एक से लेके नौ के बीच वाला आप प्रीमियम चुनिएगा। आखिरी का एक नियम है जो बहुत ज्यादा जरूरी है, वो है आपका only applicable in trending days और sideway days, not applicable in zigzag days. देखिए साइडवेज डेज और जिगजैग डेज में थोड़ा सा फर्क समझिएगा। बहुत सारे लोग साइडवेज और जिगजैग में फर्क नहीं समझते हैं। ट्रेंडिंग डेज तो आपको समझ में आ गया कि मार्केट एक तरफा मूव करता है, कि मार्केट मान लीजिए इस बिंदु से शुरू हुआ, मार्केट सीधा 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 गया, ऊपर ही जा रहा है, ऊपर ही जा रहा है, इसको हम ट्रेंडिंग डेज कहेंगे। या मार्केट बहुत बड़ा ऊपर से शुरू हुआ, मार्केट सीधा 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 नीचे आ रहा, तो ये भी हम ट्रेंडिंग डेज कहेंगे। हम साइडवेज किसको कहेंगे? साइडवेज होगा कि मार्केट जहां से शुरू हुआ वहीं पे ही चल रहा है, पचास सौ पॉइंट के अंदर मार्केट काम कर रहा है। लेकिन जिगजैग डेज वाला कौन सा होगा, जिस दिन हमें ट्रेड नहीं करना है, वो होगा कि मार्केट अगर यहाँ पर शुरू हुआ, सौ पॉइंट ऊपर गया, फिर मार्केट डेढ़ सौ पॉइंट नीचे आया, फिर मार्केट और दो सौ पॉइंट ऊपर गया, फिर मार्केट पचास पॉइंट नीचे आया, फिर मार्केट पचास पॉइंट ऊपर हुआ।
तो ये जो स-, इसको हम कहेंगे जिगजैग डेज, कि मार्केट स्टेबल नहीं है, कभी मार्केट ऊपर जा रहा है कभी नीचे आ रहा है, तो इसको इस जिगजैग डेज में हम इसको ट्रेड नहीं करेंगे। अगला, during trending days reversal candle should close above the 20 EMA for up trend. मतलब ये है कि आपको ये जो आप ट्रेंड, ये जो आप सेटअप है, इस सेटअप में हम 20 EMA का सहायता लेंगे, ठीक है, 20 EMA का सहायता लेंगे। और इस सेंटेंस का मतलब है कि मार्केट जब आपको 20, अगर मान लीजिए कि मार्केट ऊपर से नीचे आ रहा है, नीचे आके वापस ऊपर जा रहा है और आपने EMA यहीं पे सेट कर दिया, मान लीजिए ये EMA है और धीरे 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 फिर कैंडल इस EMA के ऊपर जैसे ही जाएगा तो आप यहाँ से ट्रेड लेंगे कॉल साइड का, तो आप देखेंगे कि मार्केट धीरे धीरे यहाँ से ऊपर चला गया। कहने का मतलब है कि मार्केट जब ट्रेंडिंग डेज में रहेगा कि मार्केट ऊपर से सीधा सीधा नीचे आ रहा है और जैसे ही वो 20 EMA को क्रॉस करके ऊपर की ओर जाना शुरू कर देगा तब हम जाके कॉल साइड में एंट्री करेंगे। इसी का उल्टा, इसी का उल्टा क्या होगा कि मार्केट अगर नीचे से ऊपर जा रहा है, नीचे से ऊपर जा रहा है, फिर यहाँ से वापस आना शुरू कर दिया 2 बजे के बाद, तो हमारा जो 20 EMA है, मान लीजिए ऐसे शुरू हुआ, ऐसे ऐसे जाके फिर मार्केट में ऐसे शुरू हो गया आना, तो इस जगह पे हम ट्रेड ले लेंगे पुट साइड का, कि मार्केट जैसे ही ये वाला जो है इसको आप समझ लीजिए ये 20 EMA है, ये वाला जो लाइन है इसको आप 20 EMA समझ लीजिए, तो 20 EMA जैसी हो जाएगा तो आप इसको मार्केट में बहुत अच्छे से इसको आप संभाल पाएंगे और बहुत इजीली आपके लिए ट्रेड बन जाएगा। अगर आप मैं आपको एक उदाहरण आपको दिखा देता हूँ 20 तारीख का, उस दिन का अगर आप देखेंगे तो वो 20 EMA के नीचे अगर आप पुट साइड लिए होते तो देखिए कितना अच्छा प्रॉफिट होगा। ये वाला देख लीजिए जरा। अब हम आगे हैं बैंक निफ्टी के चार्ट पर। आप इस ये 20 तारीख का ट्रेड है। बैंक निफ्टी पूरे दिन भर में 20 EMA के ऊपर ही रहा, लेकिन जैसे ही यहाँ पर एक डेढ़ बजे का वक्त होगा तो ये 20 EMA के नीचे काम कर, करना शुरू कर दिया। हमारे नियम के अनुसार हम 2 बजे से पहले ट्रेड लेंगे ही नहीं। आप अगर सोचेंगे इसके नीचे मार्केट काम कर रहा है तुरंत ले ले, तो ये सही होगा नहीं। बेहतर होगा कि आप वेट करिए 2 बजने का। 2 बजे के बाद भी अगर मार्केट उसके नीचे रहता तो फिर जरूर वहां पर ट्रेड लिया जा सकता है। ध्यान से अगर देखा जाएगा तो मार्केट में जैसी 2 बजने के बाद भी मार्केट एक बार यहाँ पे पुल बैक की कोशिश करता है लेकिन हो नहीं पाता। और इस कैंडल पे और एक बात, बात मैं बता दूं, ये 5 मिनट टाइम फ्रेम का आ, मैंने सेट किया हुआ है। अगर आप यहां से लिए होते तो मार्केट अगर आप यहाँ पे गिनिए 50,900 चल रहा था, लगभग दो बज के पाँच दस मिनट की बात है ये। वहां से अगर आप इसको होल्ड भी करते, कई बार होता है कि हम लोग जैसे ही 2 गुना 4 गुना 5 गुना अगर हमका हमारा पैसा बन जाता, हम बहुत जल्दी एग्जिट कर देते हैं।
ऐसा भी सही है, ऐसा नहीं कि इसमें गलत कुछ भी है, इसमें गलत कुछ भी नहीं है। देखिए, जब लॉस बहुत ज़्यादा होने लगता है, हमें थोड़े से प्रॉफिट में हमको बड़ी खुशी होती है, हम सोचते पहले ये प्रॉफिट अपने जेब में डाल लेते हैं, बाकी ज़्यादा पैसा कभी और कमा लेंगे। लेकिन ऐसे सिचुएशन पे कई बार ऐसा होता है कि अगर आपने लेके छोड़ दिया है और एक समय तक अगर छोड़ दिया, अगर तीन बजे का भी मैं समय अगर समझता हूँ तो मार्केट को देखेंगे आप तो देखिए तीन बजने के बावजूद भी यहाँ पर मार्केट यहाँ तक आया। ये जो आप कैंडल देख रहे हैं, लगभग मार्केट यहाँ पे पचास हज़ार नौ सौ तक आया। तो कुल मिला के यहाँ पे 200 पॉइंट का मार्केट कोई अच्छा खासा मूव दिया होता। तो कहने का मतलब है ये जो ट्रेंडिंग मार्केट है इसी तरीके से आप इसको ट्रेड कर सकते हैं। आइए और अभी आगे की बात करते हैं जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अभी वो कंक्लूड करना। अगला पॉइंट था exit the trade once you hit the target of 10x और 50x। यहाँ पर पूरी तरीके से आप पर निर्भर करता है कि आप प्रॉफिट कितना लेना चाहते हैं। कई बार 10 गुना भी हो सकता है, 20 गुना भी हो सकता है, 30 गुना हो सकता है, 40 गुना हो सकता है। अब आप पर निर्भर करता है कि आप ऐसे ट्रेड में कब तक बने रह सकते हैं। समय के साथ साथ जैसा आपका अनुभव बढ़ने लगता है, आपका जो होल्ड करने की जो ताकत होती है वो भी समय के साथ बढ़ने लगता है। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने आपको शुरुआत में एक चार्ट दिखाया था, वही चार्ट का ये 20 EMA पे काम कैसे होता है। आप देखेंगे तो मार्केट लगभग लगभग नीचे ही काम कर रहा है। 21 तारीख की बात है, थोड़ी देर पहले मैंने आपको 20 तारीख की बात बताई, अब मैं बात कर रहा हूँ 21 तारीख को। 21 तारीख को मार्केट लगभग 20 EMA के नीचे ही ट्रेड कर रहा था। ट्रेड करते करते फिर मार्केट यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो 2 बजे के बाद इस जगह से मार्केट, ये जो जगह है यहाँ से मार्केट ने 20 EMA को ब्रेकआउट दिया है। और यहाँ से अगर आप ट्रेड लिए होते तो मार्केट आपको लगभग साढ़े साढ़े तीन सौ पॉइंट का यहाँ पे मार्केट आपको टारगेट दे देता। और आप साढ़े तीन सौ में से तीन सौ पॉइंट भी अगर आप ले लेते तो मेरे अनुसार कम से कम यहाँ पर आपका प्रॉफिट जो रेशियो होता वो 30 गुना से लेके 40 गुना तक आपको बहुत आसानी से मिल जाता। मतलब आपका एक रुपये का प्रीमियम जो है वो कम से कम 30 से 40 रुपये बहुत आसानी से बढ़ जाता। उस हिसाब से अगर आप कैलकुलेट करके देखेंगे तो 1000 का बहुत आसानी से 30 से 40 हज़ार बन जाता है। सुनने में समझने में बड़ा ही आम, आ, बच्चों जैसा लगता है, अरे ऐसा थोड़ी होता है। हाँ, ऐसा होता है। परेशानी की बात या अजीब बात यह है कि कोई व्यक्ति सोचता है कि मैं वहां तक होल्ड ही क्यों करूं। ज्यादातर लोग अगर 1000 खर्चा किए होंगे तो वो 5000 में निकल जाएगा, 10,000 बहुत हो गया, वो तो खुशी के मारे संभाल नहीं पाएगा अपने आप को।
समय के साथ आप 10 का 20 भी कर पाएंगे और 10 का 40 भी कर पाएंगे। एक बात मैं ज़रूर कहूँगा, बहुत बार होता है कि अगर इसमें थोड़ा सा भी अगर इसमें नीचापना आ गया, मतलब मान लीजिए मार्केट ऊपर जा ऊपर जा रहा, अचानक यहाँ पे नीचे आने लगा, तो यहाँ पे आपका प्रीमियम उतनी तेजी से गिरेगा भी। तो ऐसे समय पे अगर आप समय के साथ साथ, मान लीजिए आज आपने शुरू किया है, आपको एक अच्छा हीरो, Zero Hero का ट्रेड मिल गया, आज आपने 10 गुना लिया है और क्वांटिटी के साथ साथ समय के साथ साथ आप उसको ट्रेल करते हुए भी जाएंगे तो आपको ज़्यादा फायदा होने लगेगा। आइए अगली बात देखते हैं। इसके बाद है, ये मैंने आपको अप ट्रेंड दिखाया, अब मैं आपको दिखा रहा हूँ डाउन डाउन ट्रेंड का। इसी महीने की मैं बात कर रहा हूँ, ये बात है आज से लगभग 2 तारीख की, अगस्त महीने की 2 तारीख को। अगर आप देखेंगे तो मार्केट सुबह से बुलिश था, मार्केट सीधा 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 ऊपर गया। कहां से ऊपर गया उस रेंज को भी समझना होगा। देखिए मार्केट जब 500-600 पॉइंट का मार्केट जब अपना ट्रेड तय करता है, सफर करता है, समझ जाइए कि मार्केट में एक रेंज है, मतलब मार्केट एक ट्रेंड में बना हुआ है। अगर मार्केट 200, 300 पॉइंट, 100 पॉइंट, 200, 150 पॉइंट इसमें है तो समझिएगा कि मार्केट फिर आपका जिगजैग बेस में है। और मार्केट अगर बैंक निफ्टी में 100 से 150 पॉइंट के इसमें तो समझिएगा मार्केट साइडवेज है। तो मार्केट दो ब-, ए, दो तारीख को सुबह से लेके लगभग हम देखते हैं तो आ, एक डेढ़ बजे तक मार्केट यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त 600 पॉइंट का मूव दे चुका था। और 600 पॉइंट देने के बाद 2 बजे के बाद क्या हुआ, मार्केट ने यहाँ पर ब्रेकडाउन दिया है। किस वक्त अगर आप ठीक टाइम पे देखेंगे तो यहाँ पे लगभग आ, दो बज के सवा दो बजे के आसपास मार्केट ने यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिया है। ऐसे समय पे आपने अगर ट्रेड लिया होता तो मार्केट यहाँ से आपको कम से कम 200 पॉइंट बहुत आसानी से, देखिए एक्सपायरी के दिन 200 पॉइंट बहुत बड़ा होता है। 200 पॉइंट आपको कम से कम तो भी 5 से लेके 10 गुना आपका पैसा कर सकता है। इस बात को याद रखिएगा। सबसे अच्छी बात है Zero Hero Trade का कि रोज एक्सपायरी है, और उससे अच्छी बात है आप एक ऐसा रकम लीजिए जो अगर जीरो हो जाए आपको फर्क ना पड़े। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि यहाँ पे आपके पास पैसा कितना होना चाहिए। बहुत बार होता है कि लोग Zero Hero Trade में यही नहीं समझ पाते कि मुझे इन्वेस्ट कितना करना है। तो देखिए, अगर मैं एक अनुमान करूं कि आपके पास आपके अकाउंट में पचास हजार रुपए है, मैं अनुमान करता हूं आपके पास पचास हजार रुपए है, तो आपको केवल पांच सौ रुपए खर्चा करना है, उससे ज्यादा नहीं करना है। पचास हजार का पांच सौ रुपए अगर आप देखने जाते हैं तो ये सिर्फ होता है आपका एक परसेंट। एक परसेंट अगर आपके अकाउंट से चला भी जाता है तो बहुत बड़ा आपका नुकसान नहीं होता है। लेकिन यही पांच सौ रुपए का अगर आपको दस गुना बन जाता है तो आपका यही चीज हो जाता है पांच हजार।
और अगर आप अच्छा मार्केट अगर आपको अच्छा अच्छा नवाजता है, अगर 10 गुना 20 गुना 30 गुना अगर करने के लिए तैयार है, तो सोचिए पा, पा, पाँच सौ का किसी दिन अगर आपका लक अच्छा हो, आपने होल्ड कर लिया तो 500 का 50,000 भी बन सकता है। ये कब हुआ था आपको पता है? जिस दिन मार्केट में हमने रिजल्ट, इलेक्शन रिजल्ट आया था, मार्केट 4000 पॉइंट बैंक निफ्टी नीचे गिरा था। उस दिन एक्सपायरी भी छोड़ दीजिए, एक्सपायरी की बात भी मैं नहीं कर रहा हूं। अगर आप आम दिन का भी अगर आप 30, 40, 50, 60, 70 रुपए का भी अगर आपने प्रीमियम ले लिया होता, आपको पता है उस दिन प्रीमियम 70 रुपए का, 75 रुपए का, 80 रुपए का वो चला गया था 3000 तक। तो ऐसे जो एक्सेप्शनल डेज होते हैं, ऐसे दिनों में जब आप ट्रेड करते हैं कम से कम रुपए में, आपको रिवॉर्ड बहुत बड़ा मिल सकता है। कहने का तात्पर्य यह है कि ऐसा जरूर सिर्फ सेटअप अगर बने तो ही ट्रेड करिए, ऐसा नहीं कि 2 बजे के बाद मार्केट कहीं पे भी हो आप ट्रेड करने के लिए आ गए। ऐसा करेंगे तो हो सकता है आपका नुकसान भी हो। पूरे नियम मैंने बताया है, पूरे नियम को एक बार और सुन लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता, तब तक के लिए जय हिंद।